डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DJ Sir पर। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम लोग बात करने वाले हैं इतिहास के महत्वपूर्ण चैप्टर, जो सेकंड चैप्टर हम लोग का है, राजा किसान और नगर के बारे में। तो राजा किसान और नगर जो आपका सेकंड चैप्टर है यह इतिहास का, इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो हैं उन पर हम लोग डिस्कशन करेंगे और आपके पूरे सिलेबस को कवर करने का प्रयास किया जाएगा। तो इसका हम लोग का आज के इस सेशन का पहला भाग है। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि मैं पूरा इसमें डिटेल के साथ बात करूंगा आपके, और साथ ही साथ जो ग्रुप में जुड़े हुए हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में जो मेंबर्स जुड़े हुए हैं उनको, उन पर ये पूरा पीडीएफ इसका भेज भी दिया जाएगा और अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से वो कर सकते हैं। देखिए, बात हम लोग कर रहे हैं राजा किसान और नगर, और तो इस जो चैप्टर की शुरुआत होता है वो वैदिक सभ्यता से शुरुआत होता है। इस चैप्टर का जो प्रारंभ होता है कहाँ से होता है? वैदिक सभ्यता से। देखिए, पहला आपने पार्ट पढ़ा जो है वो हड़प्पा सभ्यता था, उसमें आपने देख लिया सिंधु घाटी सभ्यता की जो बात हुई थी, जिसमें मोहनजोदड़ो तरह तरह के टॉपिक जो थे, तो आपने उन चीज़ों को देखा है। तो यहाँ पर देखिए, जहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता का समाप्त हो रहा है, सेम जस्ट वहीं पर से क्या होता है, ये सेकेंड चैप्टर आपका स्टार्ट होता है। बात अगर हम लोग करें राजा किसान और नगर की, जो हम लोग की जो सबसे पहली महत्वपूर्ण टॉपिक है, उसमें पहली आपकी हेडिंग बनती है वैदिक सभ्यता क्या होता है, वैदिक सभ्यता क्या है। तो अगर बात करें हम लोग वैदिक सभ्यता के बारे में, तो सिंधु घाटी सभ्यता के पश्चात भारत में जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे ही आर्य अथवा वैदिक सभ्यता के नाम से जाना जाता है। तो सिंधु सभ्यता के जस्ट बाद जो सभ्यता आई है उसी को हम लोग कहते हैं वैदिक सभ्यता। इस काल की जानकारी हमें मुख्यतः वेदों से प्राप्त होती है। इस समय ऋग्वेद को लिखा गया, मुख्य रूप से जो ऋग्वेद की रचना हुई थी इसी सभ्यता में की गई है। यह आर्यों द्वारा बसाई गई सभ्यता थी। अगर मुख्य रूप से बात किया जाए तो ये जो बसाई गई सभ्यता थी वह यह आर्यों द्वारा बसाई गई थी और यह एक ग्रामीण सभ्यता थी। इसका काल जो है 1500 से 1600 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया है। आर्यों की जो भाषा थी वो संस्कृत थी। देखिए, देवों की भाषा भी संस्कृत के बारे में बात करते हैं हम, तो आर्यों की जो भाषा थी वो क्या थी? संस्कृत थी। तो ये जो ऋग्वेद लिखा गया था सब संस्कृत भाषा में लिखा गया था। तो पहला हम लोग का जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक आता है, पहले सेकंड चैप्टर के जो पहली टॉपिक है राजा किसान और नगर में वैदिक सभ्यता क्या है। आइए हम लोग और कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर बात करते हैं। वैदिक काल का अध्ययन जो हम लोग मुख्यतः दो भागों में करते हैं, देखिए ध्यान से देखिएगा, वैदिक काल के जो भाग हैं वो दो भाग हैं। पहले भाग में अगर बात किया जाए तो ऋग्वैदिक या पूर्व वैदिक काल कहते हैं इसे हम लोग, और जो सेकंड हम लोग का हो जाएगा उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल क्योंकि इसमें ऋग्वेद लिखा गया था, पहला भाग हो गया आपका। 1500 से 1000 ईसा पूर्व का जो समय था उसे हम लोग ऋग्वैदिक या तो पूर्व वैदिक काल कहते हैं। जबकि सेकंड जो होता है वो उत्तर वैदिक काल है। 1000 से 600 ईसा पूर्व का जो कार्य था, कार्यकाल था, समय था, उसे ही हम लोग वैदिक काल का उत्तर वैदिक काल भाग कहते हैं। तो मुख्य रूप से जो बात होती है ये दो भागों में इसको बांटा गया है।
देखिए, ये सेशन में लोग आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन दे दूँ। मेरा ग्रुप व्हाट्सएप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। फिर से एक बार सुन लीजिए, मेरा ग्रुप व्हाट्सएप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। इससे आप जरूर जुड़ जाएँ ताकि आपकी तैयारी को और बेहतर तरीके से अपनी तैयारी कर सकें। और साथ ही साथ इसमें आपका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप ग्रुप में जुड़ जाएंगे, आपकी स्टडी और भी बेहतर तरीके से होगी। और साथ ही साथ यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आपको सेशन अच्छा तो लगता है, आप पसंद भी करते हैं, लेकिन ये सभी चीज़ें करने से चूक जाते हैं या फिर आप पढ़कर निकल जाते हैं। तो छोटा सा एक काम है, आपको लाइक का बटन दबाना है। उससे हम लोग को विशेष बहुत विशेष बेनिफिट नहीं मिलता है, लेकिन हाँ आपसे एक मिलता है हमें कि हाँ इतने लोगों ने हमारी चीज़ों को पसंद किया है। इसमें बहुत परिश्रम का ये कार्य होता है, इसमें बहुत ही मेहनत लगता है, हमारी जो टीम वर्क होती है बहुत ही परिश्रम करती है इन सभी चीज़ों पर। तो देखिए यहाँ पर आपका भी थोड़ा सा फर्ज बनता है कि छोटी सी चीज़ें हम लोग करें। आइए सेशन में लोग आगे बढ़ते हैं और पढ़ने के साथ साथ ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक चल रही हैं। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं। देखिए ये महत्वपूर्ण चीज़ें लिखी गई हैं जो ईस्ट इंडिया कंपनी के एक अधिकारी जेम्स प्रिंसेप ने 1830 के दशक में ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों का अर्थ निकाल लिया था। देखिए जेम्स प्रिंसेप का नाम बहुत इसमें important है, क्योंकि जो अशोक थे, सम्राट अशोक के भी चीज़ अभिलेखों को निकालने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जिक्र इनका कर दिया है। आरंभिक अभिलेख तथा सिक्के में इन्हीं लिपियों का उपयोग किया गया था। देखिए इसमें वर्ड जो मिल रहा है अभिलेख क्या होते हैं, ये सब का बड़ा अजीब रहता है, हम लोग को डिस्टर्ब करने वाला होता है। तो मैं अभी आपको पूरा इसका डिटेल में बात करने वाला हूँ, अभिलेख का मतलब क्या होता है और भी जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक रहेंगे उन पर भी। तो जेम्स प्रिंसेप ने पता लगा लिया कि अधिकतर अभिलेखों और सिक्कों पर पियदस्सी प्रियदर्शी लिखा है, जिसका अर्थ है मनोहर मुखाकृति वाला राजा। पियदस्सी का जो अर्थ होता है मनोहर मुखाकृति वाला राजा। कुछ अभिलेखों में राजा का नाम अशोक भी लिखा है, क्योंकि बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अशोक सबसे अधिक प्रसिद्ध शासक था। महत्वपूर्ण टॉपिक में बढ़ते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा हम लोग देखिए महत्वपूर्ण जो हेडिंग आती है इसमें अभिलेख तथा अभिलेख शास्त्र क्या है। तो आइए बात करते हैं हम लोग अभिलेख के बारे में। अब पत्थर, धातु तथा मिट्टी के बर्तन पर खुदे हुए लेखों को अभिलेख कहा जाता है। साथ ही साथ अगर टॉपिक में लोग और आगे आगे बढ़े तो जो भी व्यक्ति अभिलेखों को बनवाते थे उनमें उन लोगों की उपलब्धियां, उनके द्वारा किए जाने वाले कार्य तथा उनके विचारों को लिखा जाता था। जो भी वो चीज़ें करते थे, जो भी उनकी उपलब्धियां रहती थी, उन उनकी पूरा व्याख्यान किया जाता था उस पर। अधिकतर अभिलेख राजाओं की क्रियाकलाप, उनके विजय अभियान तथा धार्मिक संस्थाओं को दिए गए दान का ब्यौरा देते हैं। ज़्यादातर अभिलेखों से देखिए यही ज्ञात होता है कि जो ये राजा इन राजा से जीते, ये इनको पराजित किए, ये इनसे जीते, और उनके क्रियाकलाप यानी जो दिनचर्या में करने वाले थे और धार्मिक संस्थाओं को मतलब इन चीज़ों को नालंदा विश्वविद्यालय बनाया गया, ये मंदिरें बनवाई गई, उन चीज़ों को तोड़ा गया, तो उसमें किसने कैसा योगदान दिया, इन सभी चीज़ों का जो था इसमें लेख किया जाता था। कुछ अभिलेखों में इनके निर्माण की तारीख भी लिखी है कि हाँ ये चीज़ इस इस तारीख को ये चीज़ का निर्माण किया गया है। प्राचीनतम अभिलेख प्राकृतिक भाषा में लिखे जाते थे। देखिए प्राचीनतम जो अभिलेख लिखे जाते थे वो प्राकृत भाषाओं में लिखे जाते थे। प्राकृत भाषा आम जनता की भाषा थी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो देखिए तमिल भाषा में भी कहीं कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलता है, कहीं कहीं पाली भाषा में भी देखने को मिलता है। संस्कृत जैसी भाषा के शब्द भी अभिलेखों में लिख लिखे मिलते हैं, लिखे मिले हैं। तो देखिए ध्यान से, मुख्य रूप से जो प्राकृत भाषा तो थी, इसके अलावा तमिल, पाली, संस्कृत भाषाओं को भी अभिलेखों में देखा गया है। बात करें हम लोग और अभिलेखों के टॉपिक में तो देखो अभिलेखों के अध्ययन को अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। देखिए अभिलेखों के अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। आइए महत्वपूर्ण टॉपिक में हम लोग कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों को देखते हैं, पढ़ते हैं अगले हेडिंग पर। अगला हम लोग का हेडिंग जो बनेगा इसमें जनपद और महाजनपद। तो जनपद का अगर अर्थ बात किया जाए तो जन धनपद, जहाँ जन का अर्थ होता है जनता, वह पद का अर्थ पैर, अर्थात जहाँ लोग आकर बस जाएं तथा ऐसे क्षेत्र जहाँ लोग निवास करते हैं, जनपद कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है जनपद और महाजनपद किसे कहते हैं या जनपद और महाजनपद में किनको रखा गया था। तो जनपद के बारे में देखिए सीधा सीधा है आपका, जहाँ पर लोग आकर बस जाएं तथा ऐसे क्षेत्र जहाँ लोग निवास करते हैं, जनपद कहलाता है। महाजनपद देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हम लोग की हेडिंग है। लगभग 2500 वर्ष पूर्व कई जनपद महत्वपूर्ण हो गए थे, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा था। जो इन लोगों को मिला दिया गया तो महाजनपद के रूप में बात की जाने लगी, जो बहुत बहुत ही जनपदों में महत्वपूर्ण निकल कर आया, उभर कर आया। जैसे हम लोग कहते हैं कि ये महानगर है, छोटे नगर हो गए, महानगर हो गए, ये तो ऐसी चीज़ें होती है ना, सुपर सिटी की बात हो गई, ये बहुत ज़्यादा हाई फाई है, तो ऐसे होता है। तो ये ऐसे ही हम लोग को देखिए जनपद में जो महत्वपूर्ण हो गए थे उन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। अधिकतर महाजनपद की एक राजधानी होती थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमेशा जो महाजनपद बनाया जाता था तो उसकी राजधानी भी बनाना अनिवार्य रहता था। राजधानी किले बंद थी। राजधानी का रखरखाव सेना तथा नौकरशाहों द्वारा किया जाता था। अधिकांश महाजनपद पर राजा का शासन होता था, लेकिन गढ़ और संघ के नाम से प्रसिद्ध राज्य में कई लोगों का समूह शासन करता था। देखिए महाजनपद पर तो मुख्य रूप से राजा का शासन था ही, लेकिन जहाँ पर गढ़ के बारे में बात होती या संघ के बारे में बात होती थी तो वहाँ पर कोई एक राजा नहीं रहता था, कोई एक शासक नहीं रहता था, बल्कि वहाँ एक समूह मिलकर शासन करते थे। बात देखिए शब्द आई है यहाँ पर गढ़ और संघ की, तो गढ़ के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इसका प्रयोग कई सदस्य वाले समूहों के लिए किया जाता है। तो इसका अर्थ आप समझना आपके लिए बहुत जरूरी है कि गढ़ का मतलब क्या होता है। तो कई सदस्य वाले समूह के लिए हम लोग गढ़ शब्द का प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ अगर संघ के बारे में बात करें तो जैसे आपको आज के वर्तमान समय में संगठन देखने को मिलता है या सभा होती थी, जैसे आपको देखा गया विधानसभा हो गई, तरह तरह की चीज़ें होती है ना, जैसे संविधान सभा बनाया गया था, तो सभा में जैसे वो कोई एक लोग नहीं होता। संगठन का मतलब होता है उसमें कई व्यक्तित्व होते हैं, कई व्यक्ति होते हैं जो अपने विचारों को प्रकट करते हैं, तो संघ का अर्थ यही होता है। आइए बढ़ते हैं सबसे मोस्ट important टॉपिक पर। सोलह महाजनपदों में जो प्रथम था मगध के बारे में बात करते हैं हम लोग। बहुत ही important टॉपिक है, सबसे महत्वपूर्ण टॉपिकों में एक है यह। सोलह महाजनपदों में अगर प्रथम की बात करें हम लोग तो मगध की बात होती है। मगध देखिए बिहार में स्थित है।
मगध छठी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में सबसे शक्तिशाली महाजनपद बन गया था। इसके शक्तिशाली होने के पीछे कई कारण थे। आइए हम लोग बात करते हैं इनके महत्वपूर्ण कारणों पर। अभी देखिए मगध को जोड़कर हम लोग मौर्य साम्राज्य से जोड़कर इन पर बात करेंगे तो देखेंगे जैसा रहेगा इस सेशन में हो जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर हम लोग दूसरा भाग लाएंगे तो उसमें हम लोग मौर्य साम्राज्य के बारे में बात करेंगे डिटेल में वो भी। जैसे देखा अगर बात किया जाए जैसे तो शक्तिशाली होने के पीछे वजह क्या क्या थी। उपजाऊ भूमि थी जिससे फसल अच्छी होती थी। देखिए कहा जाए तो हम लोग के कई तो देश हैं जिनके पास भूमियाँ बहुत ज़्यादा हैं, ज़मीनें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन वो उपजाऊ ज़मीन है ही नहीं, बंजर ज़मीन है, तो कोई मतलब नहीं है उसका। अगर उपजाऊ ज़मीन आपके पास है तो वो ना मायने रखता है आपका। जैसे हम लोग क्या कहा जाए कृषि योग्य भूमि बहुत ज़्यादा है, इसलिए कृषि प्रधान देश हम लोग को देश को कहा जाता है। तो उपजाऊ भूमि थी जिससे फसल अच्छी होती थी, पहली बात थी। देखिए यहाँ पर शक्तिशाली होने के पीछे। दूसरी अगर बात करें हम लोग तो लोहे की यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में खदान देखने को मिली थी। लोहे से औजार तथा हथियार आसानी से उपलब्ध हो जाते थे। चौथी बात थी जो जंगलों में हाथी उपलब्ध थे। अगर बात किया जाए मगध के जंगलों में तो मगध के जंगलों में हाथी जो थे वो आसानी से उपलब्ध हो जाते थे। देखते हैं कुछ और महत्वपूर्ण टॉपिकों को हम लोग। सेना में हाथी को शामिल कर दिया गया था जिससे कि सेनाएं और मजबूत हो जाती थीं। गंगा और इसकी उपनदियों से आने जाने का रास्ता आसान और सस्ता था। जाहिर सी बात है गंगा का उपजाऊ, गंगा से पानी भी मिल जाता था चीज़ों के लिए, उपज के लिए, तो ये बहुत ही बड़ा इसका रोल था, भूमिका था। योग्य और शक्तिशाली शासक, सबसे महत्वपूर्ण इसकी क्वालिटी मगध के शक्तिशाली होने की, योग्य और शक्तिशाली शासक इस जो महाजनपद था इसको मिले थे। जैसे बात करें हम लोग बिंबिसार के बारे में, अजातशत्रु के बारे में, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, अशोक के बारे में, महापद्मनंद के बारे में, तो इन्होंने बेहतर नीतियाँ बनाई जिससे कि मगध को वो लोग बड़े पैमाने पर दिखा सके या तो बड़े दूर तक इनको पहुंचा सके, या इनकी उपलब्धियां जो थी दूसरे जगहों तक भी इनको ले गए और ये बड़े पैमाने पर इसको लेकर आए। जैसे कहा जाए तो देखिए अगर मुख्य रूप से हम लोग तो प्रारंभ में राजगृह मगध की राजधानी थी। अगर स्टार्टिंग में देखा जाए तो मगध की जो राजधानी थी क्या कहाँ पर थी, राजगृह थी। परंतु चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में इसकी राजधानी जो थी वो पाटलिपुत्र बना दिया गया था। यानी जो कौन सी चौथी शताब्दी तक देखा जाए तो जो राजधानी बना दी गई थी वो किसको बना दी गई थी, पाटलिपुत्र को बना दी गई थी। और पाटलिपुत्र जिसे हम लोग वर्तमान में क्या कहते हैं, पटना से जो फेमस है, तो पटना को बनाया गया था। और मुख्य रूप से अगर बात किया जाए तो इन लोगों ने मगध को इतने बड़े पैमाने पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण अगर कोई व्यक्ति है अगर इनको पहुँचाने के तो मौर्य साम्राज्य का जो काल रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, क्योंकि लगभग डेढ़ सौ वर्षों का ये शासनकाल रहा है मौर्य साम्राज्य का। लेकिन इन लोगों ने बहुत ज़्यादा विस्तार किया है किसका, मगध साम्राज्य का। और इनका शासन देखिए अफगानिस्तान व बलूचिस्तान तक फैला हुआ था। तो इसके अगले टॉपिक में हम लोग जब बात करेंगे इसमें तो मौर्य साम्राज्य के बारे में एकदम डिटेल में बात किया जाएगा। तो आज का ये सेशन आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और साथ ही साथ यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, अपने फ्रेंड सर्कल में इसे जरूर शेयर कर दें, क्योंकि इतिहास का यह बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर है और इसके बाद जो आने वाला लेक्चर रहेगा वो इससे भी महत्वपूर्ण रहेगा।
तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है, आपका जैसा फीडबैक मिलेगा उसी प्रकार से फिर हम चीज़ों को और विस्तारित रूप से दिखाएंगे आपको, और अब विस्तारित रूप से मैं और भी डिस्कशन करूंगा आपके साथ। और महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो सीरीज है वो नियमित रूप से तो आपको चाहिए रही है। 12 से 15 मिनट का एक वीडियो बन रहा है और आपका एक सेशन कंप्लीट हो जा रहा है, और वो भी पूरे डिटेल के साथ, तो आपको क्या जाता है। और आपको मैंने पहले ही बताया कि आप व्हाट्सएप ग्रुप नंबर जो था आप आगे भी देख सकते हैं, वो नंबर जो मैंने बताया आपको, आप उससे जुड़ जाएं ताकि अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से करें। और ये जो पीडीएफ है मैं आसानी से आप तक दे सकूं, या तो आप इसको स्क्रीनशॉट मार के भी रख सकते हैं, लेकिन ग्रुप पे जुड़ जाएंगे तो चीज़ें और भी बेहतर तरीके से एक दूसरे के साथ डिस्कशन होता है, तो वहाँ पर और भी चीज़ें देखने को और सीखने को मिलती हैं। तो इसी वीडियो के साथ हम लोग इसी सेशन के साथ अपने समापन करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी लोग कह देख रहे हैं।